आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे Vodafone Idea की, जो नया रीब्रांड होकर वीआई के नाम से भी जाना जाता है। क्या ये आठ रुपये पच्चीस पैसे पर एक बढ़िया Buy है आपके लॉन्ग टर्म के लिए? कुछ फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे, कुछ इसका स्टैटिस्टिकल एनालिसिस करेंगे जो ट्राई का डाटा हमारे पास अवेलेबल है, और उसके बाद में आपको बताएंगे कि आगे आने वाले टाइम के लिए क्या हो सकती है इसकी प्रक्रिया और क्या ये क्यों खरीदना चाहिए आपको ये स्टॉक। इवन दो इसका परसेंटेज वाइज प्रीपेड कस्टमर में तीनों के कंपैरिजन में सबसे कम है, पर फिर भी एक जगह ये सबसे ज्यादा है, बताएंगे, और वहां से इसकी कस्टमर रॉयल्टी की पता लगती है आपको। हम बात कर रहे हैं Vodafone Idea की, और आज बंद होते होते थोड़ा सा नेगेटिव जाके बंद हुआ है, आठ रुपये पचास पैसे के आसपास ये बंद है। सारे दिन भर इसी रेंज में कारोबार किया है उसने। तो हम टेक्निकल एनालिसिस भी करेंगे और देखेंगे कि आपके लिए क्या सही लेवल रहेगा, आगे की क्या रणनीति रहेगी इसको खरीदने के लिए। तो आइए चलकर सबसे पहले इसका भाव देखते हैं, क्या भाव पर यह बंद हुआ है। तो अगर Vodafone का भाव देखें तो आठ रुपये पचपन पैसे पर बंद हुआ है, करीब करीब दस करोड़ Share हैंड एक्सचेंज हुआ, तो बहुत तगड़े वॉल्यूम के साथ है। इसका ना तो लोअर सर्किट लगा है और ना ही इसका अपर सर्किट लगा है आज के दिन के बेसिस पर। तो एक रेंज बाउंड डे में था, हाई रेंज देखे तो आठ रुपये सत्तर पैसे, लो रेंज देखे तो आठ रुपये पैंतालीस पैसे। तो ये आठ रुपये पचास पैसे की जो रेंज है बहुत बढ़िया रेंज है हमारे हिसाब से, स्ट्रांगली रिकमेंडेड है इसको यहाँ पर कुछ क्वांटिटी को अक्यूमुलेट करने के लिए। बताएंगे क्यों कह रहे हैं और कैसे इसका आगे की आपकी रणनीति होनी चाहिए। तो देखिए, अगर यहाँ पर इसका एक पैटर्न ट्रेस आउट करें आपको, क्योंकि टेक्निकली आपको सब कुछ देख सकते हैं, जैसे जैसे आपका टाइम होता है वैसे वैसे आपको अकॉर्डिंगली उसको एडजस्ट करना पड़ता है चार्ट्स पर। तो देखिए, अगर हम यहाँ पर एक ड्रॉ करें लाइन पैटर्न, तो can you see what I am seeing guys, कि अगले आने वाले दो या तीन दिन में ये या तो पॉजिटिव ब्रेकआउट देगा या नेगेटिव ब्रेकआउट देगा। इसके पास अब दो दिन दिन से ज़्यादा का टाइम नहीं बचा है, मैक्सिमम पंद्रह अक्टूबर तक ये, जहां तक हमारी उम्मीद है, ऊपर जाने के लिए एक तैयार कर रहा है अपने आप को। यहां से बहुत तेज़ी से ऊपर चलेगा, जो कि फिर अपना प्रीवियस हाई को, बावन वीक हाई को पहुंचेगा। तो ये बहुत अच्छी संकेत है कि आपको इसका ध्यान रखना है, ये जल्दी ही अपने बावन वीक हाई को पहुंचने वाला है हमारे हिसाब से। क्या क्यों कह रहे हैं, जरा फंडामेंटली समझते हैं इसको। तो पहले सेक्शन में बात करेंगे। देखिए, as per one of the market research report group, जब भी आपको अगर किसी स्पेसिफिक कंपनी का रीब्रांडिंग होता है तो वो उसकी प्रोडक्टिविटी में करीब करीब तीस परसेंट की वृद्धि हो जाती है। तो ये आप समझ के रखिए कि इसमें आने वाले समय में जो रिवेन्यू पर यूजर होगा, आरपीयू जिसको बोलते हैं, वो काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज करेगा, क्योंकि ये यहाँ पर Price वॉर जो चल रही है जियो के तरफ से, वो अब उसके पास ज़्यादा एम्यूनिशन बचा नहीं है उसमें, क्योंकि उसने प्राइवेट इक्विटी को बेच दिया है अपनी प्राइवेट होल्डर्स को, और वो मांगेंगे अब पैसा, दिखाओ भाई कितना प्रॉफिट कर रहे हो आप। तो इस वजह से ये यहाँ पर Price बहुत ज़्यादा नहीं चलेगी तो आरपीयू बढ़ेगा तो उनकी प्रोडक्टिविटी और ज़्यादा बढ़ेगी। और साथ ही साथ में जब नया ब्रांड बनता है तो एम्प्लॉयज़ में एक बूस्ट आता है, जो डीलर्स हैं तो उनमें बूस्ट आता है और वो इसके प्रोडक्ट को ज़्यादा सेल करेंगे, जिससे कि इनके एक बार इनका बेस रेवेन्यू बेस जो प्रीपेड कस्टमर है उसका सेट हुआ तो फिर वो आगे अच्छा तरह से काम करेगा। रीब्रांडिंग से बहुत ज़्यादा फायदे होते हैं, आपको आगे दो क्वार्टर में इसका पता लगेगा। अभी के लिए ये हमारे हिसाब से स्ट्रांगली रिकमेंडेड है based on our prior experience और जो हमने रिसर्च को स्टडी किया है यूएस मार्केट की। मार्केट कैप देखी जाए तो करीब करीब छत्तीस हज़ार मार्केट करोड़ की कंपनी है और ये एक बहुत ही अच्छा वैल्यू प्रपोजिशन बन रहा है आपको यहाँ पर। एक अगर देखेंगे कि रिटेल इन्वेस्टर के लिए अगर एक मिड कैप कंपनी है जिसका आगे का ग्रोथ अच्छा रहेगा, अभी डेप्ट की प्रॉब्लम है, अभी इनका आगे रेवेन्यू जनरेट करना है और साथ ही साथ में हर दस साल तक गवर्नमेंट को इनको अपना रिटर्न भी वापस करना है, क्योंकि जो उन्होंने टेलीकॉम का ट्रायल का कॉन्ट्रैक्ट किया है सुप्रीम कोर्ट ने उसका दस साल तक के लिए अब बता दिया है कि दस साल तक आप दे सकते हैं इसका पैसा, हर एक साल में आपको टेन परसेंट देना है। तो इसके हिसाब से अब यहाँ पर ये बहुत अच्छी वैल्यू प्रपोजिशन बन जा रही है कि सारा का सारा एजीआर ड्यू एक साथ नहीं देना है, धीरे धीरे देना पड़ेगा और इसके वजह से इनकी रेवेन्यू आता रहेगा, उसको पे करते रहेंगे। इनको थोड़ा सा डेप्ट रिस्ट्रक्चरिंग करनी है और कुछ इनकी शायद प्राइवेट इक्विटी सेल की सेलिंग की भी बात चल रही है, जिसकी वजह से ये एक बहुत अच्छा ऑपरेशन एग्जीक्यूट कर सकते हैं। जब ये ऐसा हो जाएगा तो ये बहुत बढ़िया वैल्यू प्रोपोजिशन होगा। अभी आपको जो आठ पचास पे मिल रहा है वो आगे फिर इस रेट में नहीं मिलेगा। हमारे हिसाब से आठ रुपए का बहुत स्ट्रॉन्ग बेस बना के आया है और अब नीचे रिट्रेस करके आठ पचास तक चला गया तो बहुत अच्छा वैल्यू है आपका। दोस्तों हम लोग Nifty और bank nifty में एक्टिव इंट्राडे ट्रेड करते हैं और टेक्निकल वर्कशॉप कराते हैं। अगर आप ये सर्विस चाहिए तो हमें मेल ड्रॉप कर सकते हैं। मेल का चार्जेस है eight thousand rupees per month. अब अगर हम यहाँ पर देखें idea का कुछ सुपर ट्रेंड इंडिकेटर से इंडिकेशन नीचे की तरफ को जा रहा है, पर आपको थोड़ा सा लार्जर कंटेक्स्ट में समझना होगा, सारे पैरामीटर देख के देखना होगा। तो पैराबोलिक सार के बेसिस पर ये एक स्टेप बना रहा है, पर जो गैप है वो कम होता जा रहा है। आगे आने वाले टाइम में बहुत जल्द शायद ये यहाँ से बाई सिग्नल जनरेट करने वाला है। जैसे ही अगर अगले तीन चार दिन का आप देखेंगे तो ये नौ रुपये सत्तर पैसे के आसपास, और ये भी अगर नौ रुपये पचास पैसे के आसपास आता है तो ये फिर बाई सिग्नल जनरेट कर देगा इसका। तो अभी this is the right time जब आपको लो वैल्यू पर idea Vodafone मिल जा रहा है इतने सस्ते भाव में। अब अगर हम यहाँ पर देखेंगे कि आपकी आगे की क्या रणनीति होनी चाहिए इस स्टॉक में, फ्यूचर के लिए क्या प्रोस्पेक्ट्स बन रहे हैं इसमें, तो सबसे पहला जो इसका रेजिस्टेंस बनेगा अगर एलिगेटर इंडिकेटर पर देखे जाए तो नौ रुपये तैंतीस पैसे का बनेगा, जो काफ़ी दूर नहीं है यहाँ से, और आगे ये भी नीचे जाएगा और ये भी ऊपर जाएगा। तो आने वाले दो तीन दिनों में हमारी उम्मीद ये है कि ये यहाँ से अप मूव दिखाएगा और स्टॉक तेजी से ऊपर बढ़ने की कोशिश करेगा। उसके बाद में जब भी इसने टेक्निकल ब्रेकआउट देता है तो फिर स्टॉक का मोमेंटम तेज होता है। और अगर इनकी News आती है जो इन्होंने बताया है कि आगे ये अपना इक्विटी को प्राइवेट होल्डर्स को सेल करेंगे थोड़ा फंड्स अरेंज करने के लिए, तो वो और एक पॉजिटिव स्पाइक रहेगा इसके लिए, पॉजिटिव मोमेंटम रहेगा इस स्टॉक के लिए। बुलिंजर बैंड के बेसिस पर इसने एक बार टच करके ऊपर गया है, यहाँ से थोड़ा रिट्रेस किया है, दोबारा से इसको लेवल पर गया है, तो यहाँ से अब अगला लेवल जो इसका टारगेट का एक्सपेक्टेड होगा वो नौ रुपये सत्तर पैसे के आसपास रहेगा। तो ये बहुत अच्छा टेक्निकल सेटअप लग रहा है हमारे को अभी आठ रुपये पचास पैसे के आसपास खरीदने के लिए। प्रॉफिटेबिलिटी अभी नहीं है इतनी ज़्यादा, पर आने वाले क्वार्टर्स में प्रॉफिटेबिलिटी होगी। और इनकी आगे के जो ड्राइवर होगा वो होगा फाइव जी। इनका नेटवर्क ऑलरेडी फाइव जी रेडी है रविंद्र ठक्कर जी के द्वारा बताया उन्होंने, तो फाइव जी के थ्रू इनको ज़्यादा रिवेन्यू जनरेट होगा क्योंकि इसको हर चीज़ को ये मोबाइल से या नेटवर्क के थ्रू कनेक्ट कर देंगे, जिससे ये बहुत अच्छा रहेगा। अब जो इनकी स्पेशलिटी है वो बताते हैं पोस्टपेड प्लान पर। पोस्टपेड प्लान पे इनकी देखिए कस्टमर बेस देखेंगे तो 43% है। अगर आप प्रीपेड का देखें, टोटल कस्टमर बेस देखें तो वो रिलेटिवली कम है तीनों के कंपैरिजन में। रिलायंस जियो का सबसे ज़्यादा, फिर एयरटेल, फिर उसके बाद में Vodafone Idea. बट अगर आप पोस्टपेड का काम देखेंगे तो पोस्टपेड में सबसे ज़्यादा 42% Vodafone के आसपास है और यहाँ ये रेवेन्यू जो पर यूज़र है सबसे ज़्यादा इसमें होता है। तो आपको ये चीज़ समझनी है, इवन दो नंबर कम हो रहे हैं पर जो बढ़िया क्रीम है वो अभी भी Vodafone के पास है, क्योंकि उसके ऊपर हर यूज़र से पर मंथ करीब करीब anyway between 600 to 2000 rupees charge होते हैं उनके। तो ये समझिए दोस्तों, जो प्रीपेड कस्टमर है वो यूजुअली मंथली का दो सौ रुपये का चार्ज होता है, डेढ़ सौ रुपये से दो सौ रुपये का चार्ज होता है। पर अगर आप पोस्टपेड कस्टमर है तो anyway between six hundred to two thousand. तो 42% इसका प्रॉफिटेबल, सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल जो है ये Vodafone है। आपको ये चीज़ समझनी है, ये चीज़ कोई नहीं बताएगा, जो फंडामेंटल वैल्यूएशन के बेसिस पर हम आपको बता रहे हैं कहाँ से वैल्यू ड्राइव करनी है, क्योंकि stock market में आपको चार कदम आगे का सोचना होता है। पिछला क्वार्टर चला गया, लॉस हो गया, हो गया, market doesn't care about it, what market cares कि आगे आने वाले टाइम में क्या होगा। आपको ये चीज़ समझनी है, इसी बेसिस पर आपको ये देख के इसको आगे रखना है। दोस्तों वीडियो की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगेगी तो अपना प्यार लाइक के रूप में जरूर दीजिएगा। और प्रमोटर होल्डिंग 72% है, ये कुछ यहाँ पर रिड्यूस करने की कोशिश करेंगे आगे आने वाले टाइम में, प्राइवेट इक्विटी को उसको सेल करेंगे। म्यूचुअल फंड ने भी होल्डिंग की हुई है, इंश्योरेंस कंपनी ने भी होल्डिंग की हुई है, अदर्स आप और हम जैसे लोग 10% की होल्डिंग रखते हैं इसमें। Please consult financial adviser. अब टारगेट चलने से पहले जरा हम इसका एक और लास्ट टेक्निकल एनालिसिस करते हैं, फिर बताएंगे इसकी स्ट्रेटजी क्या होगी। तो देखिए यहाँ से इसने काफ़ी नीचे आ गया है इसका, अगर आप बात करेंगे मैकडी, तो मैकडी के बाद में अभी दो चार दिन कंसोलिडेट करने के बाद में ये यहाँ से ऊपर करेगा। गैप इतना ज़्यादा नहीं है, अगर आप देखें लॉन्ग रन में अगर स्टॉक को देखेंगे तो देखिए गैप इतना ज़्यादा नहीं है। जब गैप ऊपर होता है तो यहाँ इतने तक चला जाता है, 1.5 तक चला जाता है, पर आगे आने वाले टाइम के लिए यहाँ से शायद बाउंस बैक करेगा, ये, ये इसकी उम्मीद रहेगी। अब देखिए खरीदने की जो आपकी रणनीति होनी चाहिए वो हम आपको बताते हैं, and please follow what I am saying about Five by five rule, कम से कम आपकी अगर छोटी कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हैं, स्मॉल कैप या मिड कैप, तो आपको कम से कम पाँच ऐसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना है। और दूसरा नियम, जब भी आप इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि सारा पैसा एक साथ नहीं लगाएंगे। जो सबसे पहला आपका लॉट खरीदना है वो है आठ रुपये पचास पैसे का। कल आप इसको मिल जाएगा, या आपने अगर आज भी खरीदा होगा, हमारे पूरे वीडियो में था ये इन्फॉर्मेशन, तो आप वहाँ पे खरीद सकते थे। अगर खरीदा है तो कमेंट में बताइएगा। जो दूसरा लेवल है वो है आठ रुपये के, आठ रुपये पाँच पैसे का। तो आठ रुपये के आसपास आप इसको लगा सकते हैं, यहाँ पर दूसरा लेवल आप खरीद सकते हैं। तो two lots you should get it in reasonable time. जो तीसरा लॉट है वो हमारी उम्मीद नहीं है कि आपको मिलेगा, बट अगर वो Price आता है तो आपको अपने पास फंड्स रखने चाहिए जो आपको मिल जाए। सात रुपये दस पैसे का तीसरा है। I repeat all this thing in the English one time. If you are planning to invest thirty thousand rupees in Idea share, buy for ten thousand rupees at eight rupee fifty paisa, you might get it tomorrow itself. The second 10,000, you need to buy it when the price is around 8 rupees. It may come in a week, it may come in a month, but be patient with that. And the last 10,000 rupees, you need to keep it in your safe in your bank, because when the price comes at 7 rupees 10 paisa, you should not say that I don't have the money. That's part of your long-term investment strategy. तो कुछ पोर्शन आपका कैश आपके अकाउंट में होना चाहिए। अगर आप इस तरह से खरीदेंगे तो तीन साल के अंदर, ढाई साल से तीन साल के अंदर आपको चालीस रुपए का भाव मिलेगा कम से कम हमारे हिसाब से। दोस्तों, अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम टेलीग्राम चैनल पर चाहे ज्वाइन करें और हम आपके बहुत आभारी हैं। आपके डिजिटल प्रोफाइल के अकॉर्डिंगली और आपकी यूट्यूब की ब्राउजर हिस्ट्री के अकॉर्डिंगली गूगल ने ये चार वीडियो सेलेक्ट किए हैं। आप जो मर्जी जो देख चाहे देख सकते हैं। और अगर आपको कोई भी वीडियो पसंद नहीं आया है तो प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में लगाइएगा। Please go ahead and click it. ये वीडियो यहाँ पर खत्म होता है। आप चाहें तो हमें टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करें और हम पेड सर्विस भी प्रोवाइड करते हैं, चाहे तो उसको भी यूज़ कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।